नमस्कार दोस्तों स्वालत है आपका हमारे योट्यूब चैनल पर मैं हूँ गौरवपांडे और लेकर आए हूँ आप सभी के लिए एक लेटिस्ट वीडियो तो इस वीडियो में मैं आप सभी के एक सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल का जवाब दूँगा कि भाईया जो है हमारा कॉलेज कैसे चेंज होगा मालनी जी है कि हम किसी कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं और अगली कल्टफ में हमें और अच्छा कॉलेज मिल रहा है तो हमें जो है वो उस कॉलेज में एडमिशन दुबारा कैसे कराना है कैसे हमने पिछले एडमिशन को cancel कराना है क्या क्या मुझे हमें करना है तो वो सारी चीछे जो है हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं और वैसे भी मैं ये वीडियो बनाने वाला था क्योंकि मैंने यूटूब पे भी देखा है कि काफी यूटूबर्स ने है इसके रिलेटेड कुछ अच्छी वीडियो नहीं बना रखी है या तो वीडियो पुरानी हो चुकी है या फिर उसमें proper information की कमी है तो इसलिए A to Z information जो है admission transfer को लेकर आपको इस वीडियो में मिलेगी और ये वीडियो तो वैसे मैं कल ही डालने वाला था लेकिन actually क्या है कि हमारी assignments का दिन आ चुका है यानि कि हमारी classes तो चल रही है online तो इस वज़े से हमें assignment जो है वो online ही submit करनी पड़ रही है और इसके लिए हमें assignment बनाना है test देना है तो ये सारे चीज़ों के वैसे थोड़ा सा time नहीं निकाल पा रहा हूँ तो उसके लिए मैं माफी चाहूँगा लेकिन हमारे चैनल के साथ जुड़े रही है ताकि आपको बहुत सारी जो good news है बहुत सारी जो update है वो time पर मिलती रहे और दूसरी चीज मैं आप सभी को एक चीज कहना चाहता हूँ अपने इस वीडियो के माध्यम से कि देखिए मैंने whatsapp group create किये है दो तिन सो मैं चाहता हूँ कि आपको जिन बच्चे को भी डियू के डेटेट कोई problem आ रही है तो आप सभी उस group को join करें उसमें लगबग धाई सो student जो है add हो सकते हैं मैं दो group के link जो है आपके description box में डाल देता हूँ तो आप उसे join कीजिए अगर वो दोनों group full हो जाते हैं तो मैं एक तीसरा group जो है उसका भी link डाल दूँगा और आप सभी मुझे comment करके बता दीजिगा कि join नहीं हो रहा है तो चलिए इस video को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आए हैं तो चैनल को subscribe जुरू कीजिएगा और इस video को ज़्याद से ज़्यादा अपने friend में share कीजिएगा तो सबसे पहले तो हम बात करने की what is college transfer क्योंकि काफी बच्चे को नहीं पता है कि college transfer होता क्या है तो देखिए if any student take admission in any college but their dream college is different and he she have good marks so they try to transfer their admission in another good college या फिर उसका course जो है वो अलग है और किसी और course में उसने admission ले लिया है तो इस situation में वो क्या करते हैं कि वो course और college जो है वो change करने के कोशिश करते हैं तो इस सारे process को जो है हम कहते है college transfer यानि कि college बदलना या फिर course बदलना तो हम next slide पे चलते हैं तो अब हम बात करेंगे admission in cut-up यानि की seat reserve करने का जो DU के अंदर formula है वो काफी ज़दा famous है जो precious होते हैं जो भी बच्चे admission लेते हैं वो focus करते हैं seat reserve करने पर उनकी मालने जिए कि आपकी 93% है तो वो किसी भी college में admission ले लेते हैं बट उनका अगर dream college different होता है तो वो क्या करते हैं अपने college जो है वो change कराते हैं for example मालने जिए कि आपका dream college है शहीद भगत सिंग evening या morning दोनों में से कोई भी मालने जिए कि शहीद भगत सिंग college जो है वो आपका dream college है बट आपकी first cut-up में या फिर किसी भी cut-up में second में उतनी percentage नहीं है कि आप शहीद भगत सिंग college में admission ले सके क्योंकि उसकी cut-up अगर मालने जिए 97-96 ऐसी percentage रहती है तो मालने जिए आप उसमें admission नहीं ले पा रहे हो तो अब आप क्या करोगे कि आपका तो वैसे शहीद भगत सिंग में भी नहीं हो रहा है तो आप देखोगे किसी और college में या for example और window college तो और window college में जो है आपकी मालने जिए cut-up जो है वो meet कर रही है आपकी percentage जो है west 4 की वो meet कर रही है और window college की cut-up से तो आप क्या करोगे कि सबसे पहले जाकर आप admission लोगे और window college में और वहाँ पे आप Delhi University के अंदर अपनी seat जो है वो reserve कर लेगे तो इसलिए first priority जो होनी चाहिए students की वो यह होनी चाहिए कि आप किसी भी college में admission लो अब ऐसा भी नहीं है कि आपके 97 marks है और आप जाकर एकदम भारती college में admission ले लो तो ऐसा नहीं है अगर 97 मतलब मैं उस cases में बात कर रहा हूँ जिसमें आपके admission के chances कम रहते हैं मालने जी आपके 88% है 90% है तो इन courses में क्या होता है कि थोड़ा सा risk रहता है तो इसलिए admission का पहला आपका process यहीं होना चाहिए कि आपको seat reserve करनी है किसी भी college में जिनके तो यार 95 से उपर है वो तो seat नहीं reserve करे तो भी चल जाएगा उनका कोई दिक्कत नहीं है तो कि उनका किसी ना किसी college में हो जाएगा तो process जो है अब हम बात कर लेते हैं कि आपका change करने के लिए वो क्या है चाहिए आप course change करना चाहते हो या फिर आप college change करना चाहते हो तो यहाँ पर देखे देली निवस्टी की तरफ से साफ साफ UG bulletin 2020 में यह process जो है वो पूरा mention किया गया है तो यहाँ पर सबसे पहले देली निवस्टी में क्या कहा है तो यह बात तो बिल्कुल सच कहा है यहाँ पर डियू ने कि जब भी आप जो है अपना course और college change करना चाहते हो तो जिस college में आप जाना चाहते हो यानि कि जिस college में आप admission लेना चाहते हो तो उस college की जो cut-up है उस department की उस college की उस particular course की तो आपको बहुत ही ध्यान पुर्वक जो है उस college का यह सारा चीज़ जो है cut-up जो है वो check करना है ताकि जो है आपको बाद में जाकर problem ना face करनी पड़ है तो जब आप मतलब पूरा sure हो जाते हो कि आपको yes आप इस college में eligible हो आप admission ले सकते हो तो applicants are advised to exercise extreme care to ensure that they meet the requirement for course and college once they are certain wish to cancel admission in course and their course college they initially had gained admission to in the previous list the applicant must log in to the UG admission portal to cancel their admission through their dashboard so देखिए अगर आप sure हो जाते हो कि हाँ इस college में मेरा admission हो रहा है तो simply आपको क्या करना है कि आप अपने portal पे जाओ यानि कि डियू यू यू जी जहां से अपने registration कराया था वहीं पर जाकर अपना portal पे login करो और login करने के बाद जो है आपको option मिल जाएगा आपके new course sorry आपके admission cancel का तो वहाँ पे जो है आपको choose करना पड़ेगा अपना admission जो है वो previous college में जो है उसे cancel कराना पड़ेगा और यही मैं बोल रहा था कि cancel कराने से पहले आप जो है दूसरे college में नए वाले college में पोरी उसकी requirement को देख लेना उसके जितने भी particular website पे जाकर उसकी cut-up चेक करना उ से आप cancel कराना नहीं तो फिर आप उससे भी जाओगे अगर आपकी requirement पूरी नहीं हुए तो नहीं college में भी admission नहीं मिलेगी तो यह ऐसे case में क्या होगा कि आप दोनों तरफ से चले जाओगे तो आपका admission ही नहीं होगा तो इस बात का ध्यान रखें कि college transfer करते time आपको बहुत ही ज़्यादा careful रहने बहुत मौत बहुत ही ज़्यादा तो इसमें क्या होता है कि देखिए जो फार्मूला पूछते हैं बच्चे की भाईया यह बताए कि हम कितनी बार college जो है वो चेंज कर सकते हैं तो देखिए इसमें simply n-1 का फार्मूला होता है n-1 मतलब total number of cut-ups जो होत सकते हो और first cut-up में आप admission या course change नहीं कर सकते हो या फिर जो भी cut-up जो आएगी उसके अंदर अंदर मालीजे कि आपकी second cut-up आई और आपने किसी college में admission ले लिया तो अब ऐसा नहीं है कि उसी cut-up के अंदर आप दूसरे college में admission लेने की सोचो तो ऐसा नहीं होता है एक ही college में आप एक बार में एक ही college में admission ले सकते हो तो इस बात का आप सभी ध्यान दखो और इसमें जो है आपको एक चीज और है कि fees जो है वो आपकी refund हो जाती है, adjust हो जाती है जिस भी college में आप admission लेना चाहते हो लेकिन उसके उपर जो है आपके 1000 rupees जो है वो deduction impose किया जाता है जब यहाँ पर जो applicants है उनका मैं यहाँ पर बता दूँ कि जब भी आप re-admit होते हो किसी भी college में तो आपका जो fees है वो अगर आपकी fees मालने जिए कि पिछले college की जादा थी और उस college की कम है तो जो भी आपने account number दिया है उसके उपर जो है refund आ जाता है after admission process और मालने जिए कि अग जादा है तो आपको जो है अपने portal पे जाकर जैसे अपने पहले admission कराते time fees पे किया था तो वो fees जो है वो पे करनी है और जो भी fees का adjustment होगा वो automatically हो जाएगा तो जो भी pending fees होगी जो भी बाकी fees होगी आपकी new college की वो आपको वहाँ पे portal पे पे करनी है तो यहाँ पर एक और च की जाएगी तो जो भी उपर नीचे होगा वो आप उस time देख लेना तो यहाँ पर जो है मैंने आपको सारा डेली निवस्टी का जो है प्रोसेस जो है वो समझाया है college change करने का और उमीद करता हूं आप सभी को ये video काफी पसंद आये होगी तो इस video का source of information क्या है वो मैं तो जाने से पहरे आप सभी से request है कि प्लीज सब्सक्राइब कीजिए गौरफ दुराहा को और जो मैंने link दिया है उससे click करके आप मुझे WhatsApp पेजवाइन कीजिए और प्लीज जाना messages मन कीजिएगा सिर्फ important message जो होंगे वो आप उस group में share कीजिएगा तो इससे पहले आप सभी से request है कि इस वीडियो को जा से जदा अपने वेंड में share कीजिए और like और comment करना ना भूले साथी में subscribe जरूर कीजिएगा आप लोग subscribe नहीं करते हों तो इसलिए आप सभी से request है कि subscribe जरूर कीजिएगा और इंस्टा पर जो है आप मुझे follow कर सकते ह इन से Facebook मेरी आइडिया है गौरब दुराहा के नेम से तो अभी के लिए इतना ही नमस्कार